Good morning class. How are you? I hope all of you are fine. Okay? आप सब अपने फैमिली के साथ खुश और स्वस्थ हो और आप लोग का ये स्टडी किया था हॉलीडे था। किस लिए? बकरीद था। और I hope आप सब अपने फैमिली के साथ बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड किए होंगे। वैसे तो आप सभी घर में हो बट जब हॉलीडे होता है तो और ज़्यादा खुशियाँ होती हैं। आप लोग को बहुत खुशी मिलती है है ना? तो चलो बच्चों, आज मैं आपको क्या सिखाने वाली हूँ? इंग्लिश में देखो, मैंने यहाँ पे फिलअप दिया है जिसे मैं कंप्लीट करूँगी और आप भी इसे देख देख कर अपनी कॉपी में कंप्लीट करोगे, है ना? तो हम लोग कई दिनों से स्मॉल लेटर सीख रहे हैं और कहाँ तक सीख चुके हैं? एल तक, है ना? मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एल तक लिखना सिखाया है। तो पहले हम लोग इसे एल तक कंप्लीट करेंगे, then उसके बाद जो लेटर आएगा उसे हम लोग लिखेंगे। तो let's start. तो ए के बाद हमें क्या लिखना है बेटा? ए यहाँ पे स्मॉल लेटर है तो हमें यहाँ पे बी फिल करना है ना? स्मॉल लेटर का ये तो आप सब जानते हो, इतने दिनों में तो आप सब जान ही गए होंगे कि जहाँ पे आपका स्मॉल लेटर है तो आपको स्मॉल लेटर ही फिल करना है। अगर वहाँ पे कैपिटल लेटर है तो आपको कैपिटल लेटर ही फिल करना है है ना? तो यहाँ पे ए बी सी सी के बाद हमें क्या फिल करना है? डी तो मैंने यहाँ पे स्मॉल लेटर का डी लिख दिया। ई लिखा हुआ है, ई के बाद क्या आता है ये आप सब जानते हो, एफ। तो मैंने यहाँ पे एफ लिख दिया। एफ के बाद जी ऑलरेडी लिखा हुआ है, जी के बाद क्या लिखेंगे? एच। तो मैंने यहाँ पे एच लिख दिया। आई लिखा हुआ है, आई के बाद क्या होगा बेटा? जे। तो मैंने यहाँ पे स्मॉल लेटर का जे लिखा, के लिखा हुआ है। अब हमें क्या लिखना है? जे के के बाद एल। तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एल तक ही लिखना सिखाया था, इसीलिए फिलअप में भी मैंने आपको एल तक ही कंप्लीट कराया। अब हमें आगे लिखना है, तो एल के बाद क्या आता है बेटा? अगर आप भूल जाते हैं तो आप स्टार्टिंग से स्टार्ट करोगे तो आप उसे पकड़ लोगे। जैसे A B C D E F G H I J K L, तो क्या आया? एम। तो हमें पहले कैपिटल लेटर का एक एम लिखना होगा बेटा, जो आप सब जानते हो। तो मैंने ये कैपिटल लेटर का एक एम लिखा है, ओनली वन। अब हमें स्मॉल लेटर में लिखना है ना, तो स्मॉल लेटर में एम कैसे लिखोगे? मिडिल लाइन से स्टार्ट करोगे, ठीक है। तो आपको पहले एक छोटा सा लाइन ऐसे एम लिखना है ना, यानी अगर आप ऐसे उल्टा यू जिसको कहते हैं, वैसे अगर आप कॉपी को उल्टा नहीं कर देना बेटा, बस आपको अपनी पेंसिल को ऐसे पकड़ के मिडिल लाइन से आपको बस ऐसे ऊपर नीचे अप एंड डाउन करना है, तो ये एम हो जाएगा, है ना। बहुत सारे बच्चे जो हैं एम ऐसे लिखते हैं इस तरीके से, ठीक है, हद तक ठीक है, बट अगर आपको प्रॉपर लिखना है बेटा तो उसका एक छोटा सा टेल यहाँ पे निकालना होता है ना, तब जाकर ये एकदम एग्जैक्ट एम कहलाएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से स्मॉल लेटर का एम लिखोगे। पहले आपको एक छोटा सा लाइन ड्रॉ करना है, बस अप एंड डाउन इस तरीके से आपको टू टाइम्स रिपीट करना है, तो ये आपका एम हो जाएगा। तो आज हमने स्मॉल लेटर का क्या लिखा बेटा, एम। तो आप भी अपनी इंग्लिश की कॉपी में इसे लिखकर कंप्लीट करोगे, ओके। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हिंदी में। हिंदी में आज हम लोग बेटा क्या लिखेंगे? मैंने आपको बेटा बड़ी ई तक लिखना सिखाया है, है ना, अ आ छोटी बड़ी। अब हमें क्या लिखना है, छोटे ऊ लिखना है। तो चलिए हम लोग छोटे ऊ लिखते हैं। तो मैंने यहाँ पे चार लाइन ड्रॉ कर लिया, आप भी इस तरह से लाइन को ड्रॉ कर लोगे। अब कैसे लिखोगे बेटा, तो बहुत ही इजी और सिंपल है छोटे ऊ लिखना। तो कैसे लिखोगे, बस आपको थ्री जैसा लिखना है। जैसे आप वन टू थ्री मैथ्स में लिखते हो ना, वैसे ही आपको थ्री जैसा लिखना है, थोड़ा सा गोल गोल कर कर, है ना। देखो मैंने लिखा है, तो ये क्या हो जाएगा, इसे बोलते हैं छोटा ऊ। क्या बोलेंगे इसे, छोटा ऊ, ठीक है। चलिए फिर से देखिए, इस तरह से आप दोनों लाइन को मिलाते हो, थोड़ा सा जैसे थ्री तो ऐसे लिखते हैं, बट आपका थोड़ा सा इसका टेल को ऊपर ले जाना बेटा, तो ये छोटे ऊ कहलाएंगे, है ना। तो इस तरह से, इस तरीके से आपको क्या लिखना है, छोटे ऊ लिखना है। तो आप भी अपनी कॉपी में I hope कि बहुत आसानी से लिख लोगे, क्योंकि बहुत ही इजी और सिंपल है। बस दोनों लाइन को मिलाते हुए इस तरीके से आप छोटा ऊ जो है लिखोगे, है ना बेटा, है ना, बहुत ही इजी और सिंपल। तो इस तरीके से आप भी अपनी हिंदी की कॉपी में इसे कंप्लीट करोगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं मैथ्स में। तो देखते हैं मैथ्स में क्या है। यहाँ पे मैंने आपको 61 और डैश लिखा है, तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, 61 के बाद क्या आता है, तो 61 के बाद आता है बेटा सिक्स टू सिक्सटी टू, जो कि मैंने फिल कर दिया। अब हमें आगे लिखना है, तो सिक्स टू के बाद क्या होता है, सिक्स थ्री सिक्सटी थ्री, है ना। सिक्स पहले लिखोगे फिर थ्री लिखोगे, इस तरीके से सिक्स थ्री सिक्सटी थ्री, ठीक है। अब हमें क्या लिखना है, सिक्स फोर सिक्सटी फोर। क्या लिखोगे, सिक्स फोर सिक्सटी फोर। मैंने two times six three sixty three लिखा है और two times six four sixty four लिखा है। तो आप भी अपनी कॉपी में एज it is ऐसे ही लिखोगे, है ना। That's all for today. Bye bye and take care.